Hey students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस चैनल पे। यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है ताकि आप अपने लाइफ में बिल्कुल अच्छा एक्सेल बेहतर कर सके। लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था किसके बारे में, मैंने आपको बताया था ब्लड प्रेशर के बारे में। मैंने आपको बताया कि हाई ब्लड प्रेशर क्या होता है, हाई ब्लड प्रेशर के कॉजेस क्या होते हैं, ये सारी चीजें, ठीक है। आज आपको मैं क्या बताने वाली हूँ, पल्स प्रेशर और ईसीजी के बारे में, ठीक है। चलिए पल्स प्रेशर के बारे में, जब कभी भी हम लोग डॉक्टर के यहाँ जाते हैं, ठीक है, और मतलब डॉक्टर आपको कुछ भी नहीं देगा, कोई दवाई नहीं लिखेगा, कुछ नहीं करेगा। सबसे पहले क्या करेगा, ये तीन उंगलियां निकालेगा और तीन उंगलियां आपका इस आर्टरी में रखेगा। This artery is called as radial artery, ठीक है, इसे आप क्या कहते हैं, रेडियल आर्टरी। और फिर वो यहाँ पर इवन आप भी ऐसे करके यहाँ पर रेडियल आर्टरी पे दबाइए, ठीक, आपको ऐसे ऐसे हल्का हल्का फील होगा, ठीक। और आप एक मिनट काउंट करिए और एक मिनट आप काउंट करिए और आप देखिए कि कितने बार ऐसे ऐसे होता है। अब आप कैलकुलेट करेंगे तो करीब 40 से 50 बार आएगा। This is called as pulse pressure, ठीक है। तो लेट्स टॉक अबाउट it. देखिए ये भी आदमी देखिए वैसे ही जैसे मैंने आपको बताया वैसे ही पकड़ा हुआ है ये भी आदमी। तो आपका ब्लड यहाँ पे जब आता है तो ये थोड़ी सी आर्टरी आपकी बल्ज आउट होती है, ठीक। तो कितने बार बल्ज आउट हो रही है उससे हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आपका पल्स प्रेशर सही है या नहीं। तो ये आदमी के हार्ट से ब्लड आ रहा, जैसे ही आएगा ना तो थोड़ा सा आपका जो वो होगा, हाँ, जो आपकी आर्टरी होगी वो बल्ज आउट होगी, ठीक है। डन, कोई दिक्कत इसमें? अब आप समझिए, the pulse in the left, pulse in the left in the radial artery present in the rest of the man, ठीक है। पल्स जो है वो आपको मिलती कहाँ है, आदमी के बाएं रेडियल आर्टरी में। Done, okay. और कई लोग यहाँ पर भी, मतलब मैं तो कहूँ इस जगह पर भी मुझे फील होता है, I don't know कि तुम्हें फील होता है कि नहीं होता है, मुझे तो होता है। ये यहाँ पर आप उंगली लगाएंगे ना तो यहाँ पर भी आपको कुछ हिलता हुआ फील होगा, यहाँ से भी आप पल्स प्रेशर देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद pulse pressure is the pressure difference which generate the pulse, ठीक है। तो प्रेशर क्या होता है, ब्लड uh, कितने बार वो हिलाता है आपकी आर्टरी को, it is called as pulse pressure. Pulse pressure को हम लोगों को ऐसे कैलकुलेट करना है, 120 माइनस 80 इक्वल्स टू 40, ठीक है। तो जब आप सिस्टोलिक प्रेशर से माइनस करते हैं डायस्टोलिक प्रेशर को, तो जितनी वैल्यू आपको मिलती है वो है आपकी पल्स प्रेशर। तो आपका 40 बार यहाँ पर ऐसा ऐसा होना चाहिए। अगर 40 से 50 बार हो रहा है तो well and good, keep it up, thumbs up. पर अगर इससे ज्यादा हो रहा है it means कि आपका ब्लड प्रेशर भी ज्यादा है, तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा और आप हाई बीपी पेशेंट बन चुके हैं अनटिल आप एक्सरसाइज कर रहे हो, अनटिल आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो, आप मोटा हो या कुछ ऐसे कारण हो, ठीक है। Now let's talk about the ECG, ठीक है। ईसीजी क्या है, अब मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, ठीक है। ईसीजी का फुल फॉर्म होता है electrocardiogram, ठीक है।
The pacemaker region of the heart, which is the SA node, exhibits spontaneous depolarization that causes the action potential resulting in the automatic beating of the heart. इतनी पूरी खतरनाक इंग्लिश का मतलब अब आपको मैं बताती हूँ कि जो आपका एसए नोड होता है, देखिए आपके बॉडी में दो इवेंट्स होते हैं, एक होता है डीपोलराइजेशन और एक होता है पोलराइजेशन, ठीक है। डीपोलराइजेशन का मतलब, अच्छा बहुत सारे लोग बोलते हैं पोलराइजेशन है मतलब एक्टिवेशन ही हो गया होगा, नो, Biology में थोड़ा सा अलग है, I don't know कि किसी और सब्जेक्ट में क्या कहते हैं, मैं तो बायो की बात करती हूँ, ठीक है। तो बायो में डीपोलराइजेशन का मतलब है बच्चों एक्टिवेशन और पोलराइजेशन का मतलब है resting. So we if I am talking about the polarization, मैं आप कभी भी बात करूं तो अगर मैं बोल रही हूं पोलराइजेशन मतलब रेस्टिंग, और जब मैं बोल रही हूं डीपोलराइजेशन मतलब क्या, मतलब क्या, एक्टिवेशन। तो ऐसे नोड में स्पॉन्टेनियस डीपोलराइजेशन होता रहता है। स्पॉन्टेनियस मतलब लगातार, ठीक है, अपने आप, तुमको कुछ नहीं करना है, ठीक है। ये पढ़ा है ना अपन लोगों ने कि ऐसे नोड अपने आप ही एक्टिवेट हो जाता है, उसको कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे नोड जो होता है वो स्पॉन्टेनियस डीपोलराइज मतलब एक्टिव होता है और एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता है, एक्टिविटी जनरेट करता है और आपका हार्ट ऑटोमेटिक बीट होता रहता है, ठीक है। उसके बाद ऐसे नोड जो आपका इंपल्स होता है, जो सिग्नल होता है, वो किसको देता है, आपके कार्डियक मसल को देता है, जिससे कार्डियक मसल से कार्डियक साइकिल होता है, ऑरिकल वेंट्रिकल सिस्टोल डायस्टोल, ठीक है। Electrical current are conducted through the body fluids to the body surface where the amplified current can be detected by the placing electrode on the skin and recorded as, recorded as an electrocardiogram. ठीक है, अब मेरी बात समझिएगा कि यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, यहाँ पर इसकी छाती पर, ठीक, इसके छाती पर करीब छह इलेक्ट्रोड लगाए गए हैं, ठीक है। अब आपका कार्डियक एक्टिविटी कितना तेज है वो आपके बॉडी फ्लूइड से समझ में आ जाता है, ठीक है। तो बॉडी के अलग इवन छाती पर लगाए गए हैं और पेट इधर इधर भी लगाए जा सकते हैं। तो ये छाती पर छह इलेक्ट्रोड लगाए गए हैं, ये छह इलेक्ट्रोड आपकी बॉडी फ्लूइड की एक्टिविटी को चेक करते हैं। बॉडी फ्लूइड का एक्टिविटी मतलब ब्लड प्रेशर, ब्लड का आना जाना, इनकी एक्टिविटीज को चेक करते हैं। अगर आपका हार्ट सही तरीके से बीट करता है तो आपके बॉडी फ्लूइड्स, ब्लड जो है उनका आना जाना बिल्कुल अच्छे प्रेशर से होगा, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रोड, ये बॉडी फ्लूइड मतलब ब्लड भी, it is a body fluid ना, तो ये ये भी देखता है कि आपके बॉडी फ्लूइड का आना जाना कैसा है। If the SA node give proper signal to the heart, your heart continuously beat perfectly, ठीक है। अगर आपका एसए नोड अच्छे से सिग्नल देता है तो एवी नोड में अच्छे से सिग्नल जाएगा, एवी नोड में अच्छे से सिग्नल जाता है तो बंडल ऑफ हिस में जाएगा, बंडल ऑफ हिस में अच्छे से सिग्नल जाता है तो परकिंजे फाइबर में जाएगा। कोई टेंशन ही नहीं है ना।
क्योंकि एसए नोड ऑटोमेटिकली एक्टिव होता है, पूरे कार्डियक मसल को अपने आप एक्टिव करता है और अपने आप हार्ट कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता है। इतनी बात अपन ने पढ़ ली थी पहले ही। तो ये जो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन है, इससे क्या होता है बताइए? इससे ब्लड आता जाता है, ठीक है, यही होता है ना। तो ये जो इलेक्ट्रोड आप ले रहे हैं ना, ये यही बता रहा है कि कितनी स्पीड से आ रहा है, कितनी स्पीड से जा रहा है। बहुत स्पीड से आ रहा है, बहुत स्पीड से जा रहा है, मतलब ये कि आपकी कार्डियक एक्टिविटी तेज है। बहुत धीरे आ रहा है, बहुत धीरे जा रहा है, तो आपकी कार्डियक एक्टिविटी धीमे है। तो बेसिकली ये छाती पर लगाए गए इलेक्ट्रोड बॉडी फ्लूइड्स की एक्टिविटी को देखते हैं कि कितना तेज है, कितने धीरे है, ठीक है। नाउ ये जो ईसीजी है ये इंथोवन ने डिस्कवर किया था। सो, ये लगा दिया है, अब ये एक्टिविटी यहाँ पर आपको एज अ ग्राफ मिलेगी, it is called as electrocardiogram, ठीक है, done, it is called as electrocardiogram. चलिए, electrocardiogram is a graphical representation of the electrical activity of the heart during the cardiac cycle, ठीक है। तो ईसीजी क्या है? आपका हार्ट ऑरिकल वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, ऑरिकल रिलैक्स होता है, वेंट्रिकल रिलैक्स होता है, ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। तो एक कार्डियक साइकिल में जो भी एक्टिविटी हो रही है वो हम ईसीजी के ग्राफ से पता लगाते हैं। आई बात समझ में? आपके हार्ट में जो भी एक्टिविटी हो रही है during the one cardiac cycle, we will record those cardiac activity by the machine called as electrocardiogram and we make a graph called as electrocardiograph. Okay, so if the body fluid means blood बहुत तेजी से जा रहा है, मतलब आपकी कार्डियक एक्टिविटी तेज है। अगर ब्लड धीमे जा रहा है तो आपकी कार्डियक एक्टिविटी धीमे है। तो कुल मिला के ECG is the electrical representation of the cardiac activity. आई बात समझ में? कि आपका जो ईसीजी होता है it is the electrical representation of the cardiac activity. हम कार्डियक एक्टिविटी को इस रिप्रेजेंटेशन से बताते हैं ताकि हमको पता चले कि आपकी एक्टिविटी सही हो रही है या नहीं। The machine used to obtain the electrocardiogram is known as electrocardio machine कौन सी? Electrocardiogram. जो ग्राफ मिलता है इट इज द इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ठीक, और जो टेक्निक है वो है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, ठीक। To obtain and standard ECG, patient is connected with the machine with three electrical leads, उसमें बहुत सारी लगी हुई थी उस पेशेंट में, ठीक है। और इसको क्या करना है, दोनों रिस्ट पे लगा देना और लेफ्ट एंकल पे, हम छाती पे भी लगा सकते हैं, ठीक। अब आप मेरी बात को ध्यान से समझना, आपकी जो कार्डियक एक्टिविटी है वो हमेशा आपको ऐसी ही मिलेगी, ठीक है, इट इज लाइक दिस, ठीक। यही है आपका ईसीजी। मैं आपको ग्राफ बताती हूँ थोड़ा सा, एक आध तो अपन ने ग्राफ बनाया होगा, चलिए देखिए, ये है आपका ग्राफ, ठीक। नॉर्मली आपको हमेशा ग्राफ ऐसा ही मिलता है, ठीक। ये तो बहुत ज्यादा इंटरवल बना दिया है मैंने। नॉर्मली आपका ग्राफ जो है वो ऐसा ही आपको मिलेगा, ठीक, ये आपको बिल्कुल ऐसा ही दिखाई देगा। नॉर्मली आपका ग्राफ ऐसा ही दिखाई देता है।
आपके ग्राफ में वेव्स होती हैं, ये जो उभार आपको दिखाई दे रहा है ना बच्चों, इट इज द वेव्स। ये क्या कहलाती है? वेव्स। कौन कौन सी वेव है? पी वेव है, Q R S T wave है, ठीक है। अब इस वेव कौन कौन सी वेव है आपकी? पी वेव है, क्यू आर एस, ठीक है, पी, पी क्यू आर, ठीक है, it is S and this is a T, ठीक। तो आपके पास इतनी वेव्स हैं, इनकी वेव्स के एक एक करके हम इनके बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए, एक छोटा सा ड्रॉ कर लें क्या अपन कहें तो आप ड्रॉ कर लेते हैं, बिल्कुल ड्रॉ कर लेते हैं। So let's talk about this. So अपन एक छोटा सा ड्रॉ कर लेते हैं तो अपन को और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो ये देखिए, ठीक, आ जाइए। तो ये कौन सी वेव है? पी वेव है, ठीक। ये कौन सी वेव है? क्यू वेव है। ये कौन सी वेव है? आर वेव है। ये कौन सी वेव है? एस और ये टी, ठीक। चलिए अब हम लोग इसके बारे में बात करते हैं, पी वेव, ओके, चलिए ठीक, आइए चलो। So let's talk about the P wave, ठीक है। ये है आपकी पी वेव, ठीक। इस पी वेव का मतलब क्या है? P wave is a small upward wave that represent the electrical excitation. Excitation का मतलब आपको सिखाया था मैंने, depolarization of the auricle which leads to the contraction of both auricle, ठीक है। तो ये जो पी वेव आपको दिखाई दे रही है बच्चों, ये किसका सिग्नल है बताइए मुझे? ये है ऑरिकल कॉन्ट्रैक्शन का। क्या है ये? ऑरिकल कॉन्ट्रैक्शन, ठीक। तो पी वेव क्या दर्शाती है, क्या बताती है? ये आपका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। तो जब हमको ईसीजी कराना है तो जब हम लोग अस्पताल जाते हैं तो दो इलेक्ट्रोड हाथ के एंकल में, हाथ रिस्ट में और एक पैर में लगा देते हैं या पूरे छाती में लगा देते हैं। अब यहां से आप डिटेक्ट करते हैं या एक ग्राफ बनवाते हैं। ग्राफ की पीक्स हमको ये बताती हैं कि आपका हार्ट सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं। एक्चुअली इसकी टाइमिंग भी हमको ये बताती है कि आपका हार्ट सही समय पर काम कर रहा है नहीं। इस ग्राफ से हमें ये पता चलता है कि आपके हार्ट की कार्डियक साइकिल सही तरीके से चल रही है या नहीं। तो पी वेव से हमें क्या पता चलता है? पी वेव से हमें ये पता चलता है कि हमारे जो ऑरिकल हैं वो सही तरीके से कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, ठीक है। Now Q R S wave, ठीक है, क्यू आर एस वेव सबसे लंबी वेव होती है, ठीक है। क्यू आर एस वेव सबसे लंबी वेव होती है और इसे हमें पता चलता है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो अब क्यू आर एस वेव से आपको क्या चलता है पता? क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स से आपको क्या पता चलता है मुझे, मुझे बताइए। क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स से हमें पता चलता है वेंट्रिकल सिस्टोल। क्या पता चलता है हम लोगों को? वेंट्रिकल सिस्टोल, ठीक। तो Q R S wave complex represent the depolarization, मतलब एक्टिवेशन ऑफ द वेंट्रिकल, ठीक है। तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है in the Q R S wave, ठीक, ओके। तो क्यू जो है, क्यू हमको ये बता रहा है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो गया, आर मतलब पीक पर है और एस मतलब नीचे आ रहा है, ठीक है।
तो contraction of ventricle start shortly after the Q, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन जो होता है यहाँ पर यहीं से शुरू होता है, क्यू के बाद ही शुरू होता है वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। तो contraction of the ventricle start shortly after the Q and marks the beginning of systole, ठीक है। Okay, now let's talk about the, uh, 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 T wave. T wave return of the ventricle from the excited to the normal state, ठीक है। तो टी वेव हमको क्या बताती है? टी हमें वेव हमें बताती है वेंट्रिकल रिलैक्सेशन। टी वेव हमें क्या बताती है? Ventricle relaxation. आई बात समझ में? तो आपकी पी वेव क्या बताती है? ऑरिकल कॉन्ट्रैक्शन। क्यू वेव हमें क्या बताती है कि यहाँ से ऑरिकल कॉन्ट्रैक्शन खत्म हो चुका है, ऑरिकल रिलैक्स हो रहे हैं। और क्यू जैसे ही खत्म होता है, आर से मतलब क्यू से खत्म होते होते तक आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक। और आपका टी पे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन खत्म हो जाता है, मतलब T is the phase of ventricle relaxation. तो P is the auricle contraction, Q R S is the ventricle contraction and T is the ventricle relaxation, ठीक है। Okay done. अब आप ध्यान से समझ में आई, आई बात समझ में आपको? तो T wave represents the return of ventricle from the excited to the normal state, ठीक है। और टी वेव का एंड होना हमें ये बताता है कि एक कार्डियक साइकिल खत्म हो गया है। Thus, by the counting the number of QRS complex that occur in a given time period, heartbeat of an, of a, of an individual can be determined. तो कुल मिला के आपको पता है कि इस पूरे ग्राफ में डॉक्टर देखता क्या है? पूरे ग्राफ में डॉक्टर देखता है ये कॉम्प्लेक्स, ठीक, which is the QRS complex. Doctor QRS complex देखता है और ये बता सकता है कि, कि आपका कार्डियक साइकिल सही है कि नहीं। अगर ये पीक बहुत लंबा आ रहा है तो भी गड़बड़ है, पीक छोटा आ रहा है तो भी गड़बड़ है, पीक बार बहुत जल्दी जल्दी आ रहा है तो आपका कार्डियक साइकिल तेज है। आई बात समझ में? कोई दिक्कत इसमें? कोई दिक्कत परेशानी? आइए अब तो आप इस डायग्राम को समझे हम लोग। तो पी वेव हमको क्या बता रही है? ऑरिकल कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। Let me highlight this with the red colour. P हमको क्या बता रही है? Auricle contraction, done. QRS हमको क्या बता रहा है? वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन। और टी हमें क्या बता रहा है? वेंट्रिकल रिलैक्सेशन, ठीक है। हमको क्या देखकर पता लगाना है कि कार्डियक एक्टिविटी सही है कि नहीं? क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि अगर कोई हार्ट का डिफेक्ट है तो ये जो वेव होती हैं ये गड़बड़ हो जाती हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कि पी वेव लार्ज होने लगी, ठीक है। जैसे कि हम लोग हमेशा कार्डियक साइकिल किससे शुरू करते हैं? पी वेव से, ठीक है। किससे शुरू करते हैं? पी वेव से। तो मान लीजिए कि ये पी वेव जो है थोड़ी लंबी होने लगी, ठीक है। तो पी वेव अगर लार्ज हो गई तो क्या दिखा रही है ये, ठीक। पी वेव अगर लार्ज हो गई तो क्या बता रही है? पी वेव अगर बड़ी हो गई या लंबी लंबी पीक पर जाने लगी तो वो हमें ये बता रही है कि आपका एट्रिया वो बड़ा हो चुका है और कॉन्ट्रैक्ट होने में ज्यादा टाइम ले रहा है, ठीक है। अगर क्यू और आर वेव्स लार्ज हो गई तो इसका मतलब ये कि मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन हो गया है, ठीक है, क्या हो गया है, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन, मतलब हार्ट अटैक आ चुका है। तो अगर आपका पी वेव बड़ा है मतलब आर्टरिया बड़ा हो चुका है और कॉन्ट्रैक्ट होने में समय ले रहा है। अगर क्यू और आर वेव बड़ी है मतलब हार्ट अटैक आ चुका है, मैं पढ़ाऊँगी इसके बारे में, ठीक। अगर एस और टी सेगमेंट बड़े हो गए हैं, इसका मतलब ये है कि अगर लंबे लंबे हो रहे हैं, it means myocardial infarction and depression when the heart muscle is receive insufficient oxygen, ठीक है। तो अब आप समझिए कि एस टी सेगमेंट, ठीक है, नाउ अब मैं आपको एस टी सेगमेंट के बारे में बताऊँ, ठीक है। ये देखिए, क्लियर करें हम लोग। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं किसके बारे में बात किया हमने, आ जाइए डिफेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। अगर पी वेव बड़ा हुआ मतलब ऑरिकल बड़ा हो गया है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा किसके बारे में, उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा क्यू और आर वेव अगर आपकी बड़ी हो गई है, ठीक है, तो आपको हार्ट अटैक आ सकता है, ठीक है। क्यू और आर वेव बड़ी हो गई है मतलब क्यू एंड दिस आर, ठीक। तो अगर आपका ये और ये बड़ा हो रहा है, ठीक, so this is the Q and this is the R, अगर ये बड़ा हो रहा है तो आपको है हार्ट अटैक, ठीक, यह होने वाला है, या आप रिस्क पर हैं, ठीक, तो इसीलिए पहले ही पता लगा लेते हैं लोग, ठीक। अब आप क्या बोल रहे हैं, अगर आपका एस टी सेगमेंट बड़ा है, क्या है आपका एस टी सेगमेंट बड़ा है, एस टी सेगमेंट कौन सा सेगमेंट है, दिस सेगमेंट, ठीक। तो अगर आपका एस टी, ठीक, अगर आपका ये सेगमेंट बड़ा है, this is the S T segment, ठीक, अगर ये आपके बहुत बड़े बड़े आ रहे हैं तो क्या हो रहा है बताइए मुझे। अगर एस टी सेगमेंट बड़ा है तो हमें ये बताया जा रहा है कि मे बी आपको हार्ट अटैक आ रहा है, और अगर ये छोटा हो गया है तो मे बी आपको, मतलब अगर ये बड़ा हो गया है तो आपको हार्ट अटैक आने वाला है, और बॉडी जो है आ, मतलब अगर ये छोटा हो रहा है तो आपकी बॉडी को इनसफिशिएंट ऑक्सीजन मिल रहा है। तो एस टी सेगमेंट जो है, ठीक है, आपको समझाया मैंने what is the S T segment, ध्यान से समझें, ठीक है। अब आपके ईसीजी में this is the S T segment, ठीक है। अरे यार अपन पोर्टल वेन पे क्यों जा रहे हैं, so this is the S T segment बच्चों, ठीक, this is the S T segment, this is the S T segment. अगर ये बहुत बड़े बड़े आ रहे हैं, इट इज लाइक दिस, ठीक, अगर एस टी सेगमेंट बहुत बड़े बड़े आ रहे हैं तो मे बी आपको हार्ट अटैक आने वाला। अगर एस टी सेगमेंट छोटे जा रहे हैं, ठीक, छोटे छोटे जा रहे हैं, तो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो रही है, ठीक है, आई बात समझ में। अगर टी वेव फ्लैट हो जाए, ठीक है, क्या हो जाए, टी वेव क्या हो जाए, फ्लैट हो जाए, ठीक है, तो टी वेव फ्लैट हो जाए, when the T wave is flat, ठीक, when the heart muscle uh, receives insufficient oxygen as in the atherosclerotic heart disease, ठीक है। तो होता क्या है कि मान लीजिए कि अगर आपकी आर्टरी ब्लॉक हो रही है तो अब आपके हार्ट मसल को इनफ ब्लड नहीं मिलेगा, इनफ ब्लड नहीं मिलेगा तो इनफ ऑक्सीजन नहीं मिलेगा। तो जब आपकी हार्ट की ब्लड वेसल्स, ठीक, और एथेरोस्क्लेरोटिक हार्ट डिजीज बता रही हूँ, आर्थेरोस्क्लेरोटिक हार्ट डिजीज का मतलब ये है कि जब आपकी हार्ट की मसल जो होती है उसमें बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज होने लगता है, तो अब आपकी हार्ट की मसल में परफेक्ट अमाउंट ऑफ ब्लड नहीं जा पा रहा है, तो आपके हार्ट को इनफ ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही, तो वर्किंग सही नहीं है। तो जब टी वेव फ्लैट हो जाती है तो आर्थेरोस्क्लेरोसिक हार्ट डिजीज है। अगर आपकी मॉनिटरिंग मशीन साउंड करती है पी पी पी, तो आदमी मर चुका है। समझ में आई बात? तो जब ऐसे ऐसे वेव्स आ रही हैं तब तो आदमी जीवित है, पर अगर आपका कोई कार्डियक एक्टिविटी स्लो हो जाती है, स्टॉप हो जाती है, तो अब आपके कार्डियक मशीन या ईसीजी से साउंड आता है पी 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 ऐसा, ठीक है। तो अब आपको मैंने बताया कि किस तरीके से कौन कौन सी वेव्स होती हैं, ये सारी चीज़ें, ठीक है। कोई दिक्कत इसमें? So this is the P wave जो कि ऑरिकल सिस्टोल है, this is the Q R S complex जो कि वेंट्रिकल सिस्टोल है, T is the ventricle relaxation, ठीक है। सो अब आप देखिए कंटिन्यूसली हार्ट बीट हो रहा है और ये हो रहा है auricle systole, P wave, Q R S and T, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत परेशानी? So this is all about the ECG. क्या है ये? ECG. In the next class we will I will tell you most interesting thing या more interesting thing, it is the portal system. इसके बारे में आपने कभी भी नहीं पढ़ा है, ठीक है। तो ईसीजी मैंने आपको पढ़ा दिया है आज, ईसीजी के डिफेक्ट आपको पढ़ा दिए हैं कि क्या क्या होता है। सो आई थिंक ऑलमोस्ट मतलब मुश्किल से 10% हिस्सा इस चैप्टर का और बचा है, ये कंप्लीट होने वाला है। So this is all about the ECG and their defect. See you in the next class. I hope you learn and enjoyed this video. अगर आपको नोट्स चाहिए तो वो magnet brains की साइट पर Available हैं। आपको नेक्स्ट क्लास में मिलूंगी। घर पे रहिएगा, सेफ रहिएगा और इंतजार करिएगा। Thank you so much.